बड़ी इलाइची बारादद, लौंग बारादद, दार्चीनी चार टुकडे, लैसन आधिपोती, अध्रक एक टुकड़ा, पानी आधा जग, सूफी बनासपती एक कप, काला जीरा एक चाय का चमच, साउफ एक खाने का चमच, साबित धनिया एक खाने का चमच, काली देड़ चाय का चमच, और नमक हस्बिजाउप, दही फुलकी बनाने के अजज़ा, बेसन आधा किलो, दही एक किलो, कड़ी पत्ते छे अदद, साबित लाल मिर्च बारादद, पानी दो कप, लैसन चार जवे, पिसी लाल मिर्च एक चाय का चमच, जीरा आधा चाय का कुटी लाल मिर्च, देड़ खाने का चमच, सूफी बनासपती तलने के लिए, और नमक हस्बिजाउप, मचन पलाव बनाने की तरकीब, मलमल के कपड़े में तीन अदद तेज पत्ते, एक चाय का चमच काले मिर्च, छे अदद बड़ी लाइची, छे अदद लॉंग, एक खाने का चमच, सौफ, एक खाने का चमच, धनिया, दो टुकड़े दार्चीनी, आदी पोती लैसन, और एक टुकड़ा अद्रक डाल कर पोटली बनाएं, और उसे पैन में बकरे के गोश्च के साथ डाल दें, अब उसमें पानी और नमक शामिल करके हलकी आच पर पकाएं, फिर दुसरे पैन में सूफी पनासपती गरम करके प्यास फ्राइ करें, अब उसमें काला जीरा, आदा चाय का शमच काले मिर्च, छे अदद लॉंग, दो टुकड़े दार्चीनी, छे अदद बड़ी लाइची, तीन अदद तेस पत्ते, पकी हुई यखनी, भीगे वे चा और पानी डाल कर फेंट लें, अब कड़ाही में सूफी बनासपती गरम करके फुलकें तलें और प्याले में निकाल लें, भगार के लिए पैन में सूफी बनासपती, दो जवे लहसन, सापित लाल मिर्च, जीरा, अजवाइन, कड़ी पत्ते और कुटी लाल मिर्च शामिल पत्ते वाली रेसिपी को SMS पर हासिल करने के लिए स्क्रीन पर मौजूद कोट अपने मुबाइल फोन के मेसेज बॉक्स में लिखकर 8884 पर सेंड कीजे हुआ है